चैनल को subscribe कर लें। Subscribe करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है।
दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है।
तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने घुटनों के दर्द से, कमर के दर्द से, कंधों के दर्द से?
तो दोस्तों, जैसा कि आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, ज्वाइंट पेन और नसों का दर्द बहुत भयंकर टाइप से चल रहा है।
आपको जॉइंट पेन बना रहता है और आपकी नसों में भी दर्द होता है? यदि हाँ तो वीडियो आप देखिए पूरा। ये वीडियो अगर आपने देख लिया तो आज के बाद आपको दर्द से छुटकारा मिल जाएगा।
तो बोला ना, नहीं तो हम बोले। और इस मौसम में जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, ज्वाइंट पेन और नसों का दर्द बहुत भयंकर टाइप से चल रहा है।
तो दोस्तों करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को subscribe कर लेना।
तो बोला ना, नहीं तो हम बोले। और इस मौसम में जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, ज्वाइंट पेन और नसों का दर्द बहुत भयंकर टाइप से चल रहा है।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्या लिया है, ये मैंने लिया है जायफल। ये जायफल खाने का स्वाद तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, साथ ही साथ ये आपका दर्द निवारक का काम करेगा, आपकी बॉडी का सारा दर्द खींच लेगा, यानी कि ख़त्म कर देगा।
तो बोला ना, नहीं तो हम बोलेंगे।
दोस्तों जायफल में कई महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। इसके साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन, फाइबर, मिनरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो हमारे शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और दोस्तों ये जायफल हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाता है। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में बड़े हों या फिर बच्चे हों या फिर बुजुर्ग हों, सभी के दर्द होता ही होता है। आजकल तो नई उम्र के बच्चों को भी दर्द होने लगा है, कहीं घुटने में, कहीं कमर में, कहीं कंधों में, कहीं जॉइंट पेन में या फिर कहीं मांसपेशियों में। तो दोस्तों आज का नुस्खा आप ज़रूर ट्राई करना। आप अगर पहली बार ही इसका सेवन करेंगे तो आपको फुल आराम मिलेगा। तो चलिए इसको नुस्खा को मैंने कैसे तैयार किया है, इसके साथ में कुछ चीज़ें हम मिलाएंगे। तो हम चलते हैं किचन में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, यानी कि भगोनी ली है, और इसमें हम डाल देंगे एक गिलास दूध। आपके घर में दूध रखा होगा, आप एक गिलास दूध लीजिए और इसमें डाल दीजिए। और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे दो लौंग। ये लौंग भी आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा किचन में। दोस्तों लौंग वगैरह तो यूज ही होता है और जायफल भी कोई नई चीज़ नहीं है, ये मसालों में यूज होता है और किसी भी पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, दो लौंग इस दूध में तोड़ करके डाल देंगे या फिर आप इसको कूट करके डाल दीजिए पाउडर बना करके। अब इसमें दूसरी सामग्री हम लेंगे, वो है दोस्तों काली मिर्च, यानी कि ब्लैक पेपर। तो काली मिर्च को हम क्या करेंगे, कूट लेंगे, यानी कि इसका पाउडर बना लेंगे। तो जैसे मैंने आपको दिखाया है तो आप इसी तरीके से काली मिर्च लीजिए, मार्केट की ना लें, ये आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो इसमें मैंने काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। अब इसके बाद में हम लेंगे दोस्तों ये हमारा जायफल। ये जायफल हमें कितना लेना है दोस्तों, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, आप पूरा समझेंगे तभी आप फ़ायदा उठा पाएंगे। तो जायफल हमें क्या करना है, हम इसका एक टुकड़ा इस तरीके से ले लेंगे एक टुकड़ा। तो चलिए हम इसका आधा टुकड़ा हटा देंगे और इस तरीके से इतना टुकड़ा हम ले लेंगे। और इसको हम क्या करेंगे, अगर आप चाहें तो इस तरीके से ग्रेटर की मदद से आप इसको ग्रेट कर दीजिए, इस तरीके से डायरेक्ट दूध में ग्रेट कर दीजिए इस तरीके से। और अगर आप इस ग्रेटर से नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या करें, इसका पाउडर बना लें। पाउडर कैसे बनाएंगे, कद्दूकस कर, कद्दूकस नहीं करेंगे, पाउडर बनाएंगे कूट करके, जिससे आप अदरक कूटते होंगे ना कूटने से, तो उससे आप इसको कूट दीजिए। और इतना सा टुकड़ा हमें लेना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों इसको हम दूध को थोड़ा सा हिला देंगे और अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से इसमें कूटने वाली में कूट करके इसको हम डाल देंगे। तो चलिए ये देखिए इस तरीके से इसका मैं पाउडर बना लूँगी। दोस्तों ये नुस्खा इतना अच्छा है और बिल्कुल आजमाया हुआ है, बस आप इसको ट्राई करें। ट्राई करके जब आप ट्राई करेंगे ना, जब आपको आराम मिलेगा दर्द में, तो आप खुद मुझसे कमेंट करेंगे मैं मुझे बहुत आराम मिला। तो लीजिए दोस्तों ये मैंने जायफल का पाउडर भी डाल दिया है इसी दूध में। अब हमें इसमें और कौन सी चीज़ें मिलानी है, तो सबसे पहले तो यहाँ पे उबाल आ चुका है दूध में, तो इसको हम कर देंगे सिम आँच, यानी सिम का बिल्कुल मध्यम आँच। मध्यम आँच में जो इसमें हम सामग्री डाल रहे हैं ना दोस्तों, इस सारी सामग्रियों का तत्व पूरा दूध में आ जाएगा। अब इसके बाद में इसको हम खोल देंगे सिम आँच पर। दोस्तों यहाँ पे मैं जितनी भी सामग्री इसमें यूज कर रही हूँ ना, तो ये सारी सामग्री दर्द को ख़त्म करती है, आपकी बॉडी के सारा दर्द ख़त्म कर देगा, आपके घुटनों का दर्द ख़त्म कर देगा। अगर आप गठिया के पेशेंट हैं, यानी कि अगर आपको गठिया रोग है, इसमें हम थोड़ी सी दो या तीन चुटकी इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसको फिर से अच्छे से चला देंगे। तो हाँ दोस्तों, मैं आपसे बोल रही थी, अगर आपको गठिया की प्रॉब्लम है या आपके जोड़ों में यानी कि घुटने में सूजन है, कमर में सूजन की समस्या है या गठिया की प्रॉब्लम है, तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों ये जायफल जो मैंने इसमें यूज किया है और हल्दी यूज की है और लौंग यूज किया है और साथ ही साथ काली मिर्च यूज की है, दोस्तों ये आपकी मांसपेशियों में ऐंठन और गठिया की समस्या को जड़ से ख़त्म कर देगा, आपकी स्वेलिंग सूजन को ख़त्म करेगा। तो कहने का मतलब है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा और कारगर उपाय है आपके गठिया रोग को ख़त्म करने में या आपके घुटने के दर्द को ख़त्म करने में। तो दोस्तों आप इसमें सारी सामग्री डाल करके दूध में और इसको करीबन पाँच मिनट तक सिम आंच पर खौला लें। एक उबाल, एक उबाल आ जाए उसके बाद में पाँच मिनट आप सिम आंच पर इसको उबाल लें और उसके बाद में इस दूध को छन्नी से छान लें। तो लीजिए यहाँ पे मैंने दूध को छान लिया है। अब मैं बता दूं, ये अगर आपसे हो सके तो इसको आप चबा चबा करके खा जाइए। अगर आप नहीं खा पा रही हैं तो इसको किसी चाय वगैरह में यूज कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब लीजिए नुस्खा हमारा बन करके बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल रेडी है। दोस्तों आपके दर्द को ख़त्म करने का नुस्खा तैयार है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, अभी इसमें हम एक सामग्री और मिलाएंगे।
और दोस्तों वो क्या है, वो सामग्री मैं आपको दिखाती हूँ अभी वीडियो में। और दोस्तों इससे पहले मैं आपको याद दिला दूं, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और जब चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप उसे ज़रूर प्रेस करिए, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करिए ताकि जो मैं नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो लीजिए दोस्तों, अब इसमें हमें कौन सी सामग्री मिलानी है दोस्तों, ये मिलाना है गुड़। यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है और सर्दियों के मौसम में गुड़ तो आपको आराम से मार्केट में किसी भी पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगा। तो लीजिए, अब हमें गुड़ कितना डालना है, गुड़ हमें हल्का मीठा करने के लिए इसको हमें गुड़ डालना है और साथ ही साथ जो ये गुड़ है ना, ये भी दर्द ख़त्म करने में मदद करता है। तो इसको हम गुड़ को क्या करेंगे, थोड़ा सा गुड़ लेकर के हम इसमें डाल देंगे मसल करके। आप चाहे तो इसका पाउडर बना करके इसमें दूध में डाल दीजिए। एक ज़रूरी बात दोस्तों, जो भाई बहन डायबिटीज़ पेशेंट हैं, जिनको शुगर की शिकायत है, वो लोग इसमें मीठा ना डालें, यानी कि गुड़ ना डालें, वो ऐसे ही दूध को पी लें। तो लीजिए दोस्तों, अब ये नुस्खा आपका पूरा पूर्ण रूप से तैयार हो चुका है। अब इसको हम गुड़ को क्या करेंगे, इसमें कर देंगे मिक्स। दोस्तों जो मैंने आज आपको ये दूध बताया ना, ये नुस्खा बताया, ये इसको कोई भी ले सकता है, कोई भी बड़े हों या बुजुर्ग हों, आराम से ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए, अब ये नुस्खा हमारा बनकर के तैयार हो गया है। और दोस्तों इसको आप पिएंगे कैसे, आप इसे रात में सोने से पहले इस दूध को पी लें, रात में सोने से पहले इस दूध को पी लें। तो दोस्तों इस दूध को आप गुनगुना गुनगुना पिएं, सिप करते हुए धीरे धीरे पीजिएगा, आपको देखना पूरा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों आप पहली बार में एक गिलास पिएंगे, उसी दिन से आपको पूरा आराम मिलेगा। तो लगातार आप इसको करीबन पंद्रह दिन तक पी लें, मैं सच बोल रही हूँ, आपके घुटने का दर्द गायब हो जाएगा, आपकी मांसपेशियों का दर्द गायब हो जाएगा, आपकी नसों का सारा दर्द, सारी सूजन खत्म हो जाएगी। अगर आपके शरीर में ऐंठन होती है, दर्द होता है, वो पूरा जड़ से ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों जब आप इस नुस्खे को लेंगे, जब इसको पिएंगे तो दोस्तों पूरी सर्दियां निकल जाएंगी, आपको सर्दी जुकाम कोल्ड की शिकायत बिल्कुल नहीं होगी। मैं आपसे इस बात का वादा करती हूँ, बिल्कुल नहीं होगी, आपको सर्दी जुकाम होगा ही होगा नहीं। अगर आपको सर्दी जुकाम है भी तभी उस वो भी ख़त्म हो जाएगा आपका, यानी कि सर्दी जुकाम खांसी कोई भी प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, ये इस नुस्खे से वो भी ख़त्म हो जाएगा आपका। मैंने बोला ना कि सर्दियों के मौसम में आपको कभी भी सर्दी जुकाम खांसी की शिकायत हो ही नहीं सकती। ये इतना अच्छा नुस्खा है और पावरफुल नुस्खा है। चलिए दोस्तों, वीडियो अगर मेरा पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।